मैं doctor Karamveer Singh, associate professor political science, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, कल हमने ऑनलाइन कक्षा में मंत्री परिषद, the council of ministers के बारे में चर्चा की थी कि मंत्री परिषद की संरचना किस प्रकार से होती है, मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल, मंत्री परिषद के आकार, इनके बारे में हमने चर्चा की थी या इनका अध्ययन किया था। प्यारे बच्चों, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर में मंत्रिपरिषद की संरचना के संबंध में व्यवस्था की गई है और इसमें आपको बताया था कि राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है और प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। लेकिन इसमें मैंने आपको ये बताया था कि इस संबंध में राष्ट्रपति के अधिकार औपचारिक ही हैं, क्योंकि लोकसभा में बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद के लिए आमंत्रित करना राष्ट्रपति के लिए आवश्यक होता है और किसी भी दल को जब स्पष्ट बहुमत न मिलने की स्थिति में राष्ट्रपति अपने संविवेक का प्रयोग कर सकता है, लेकिन ऐसी स्थिति में भी वह उस व्यक्ति को प्रधानमंत्री पद के लिए ही आमंत्रित करता है जो लोकसभा में बहुमत सिद्ध करने का दावा कर सके। केवल दावा ही प्रस्तुत नहीं, उसे बाद में सिद्ध भी करना पड़ता है। और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति के संदर्भ में बताया था कि अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की भूमिका होती है इसमें, और प्रधानमंत्री की सलाह पर है एक प्रकार से राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है। प्रधानमंत्री मंत्री नियुक्त करता है। आकार के संदर्भ मैंने आपको बताया था कि संविधान के जो 91वें संविधान संशोधन यानी कि 2003 में हुआ था, इनमें मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या के बारे में कि लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15 परसेंट से अधिक इसमें नहीं हो, हो सकता है। और मंत्रिपरिषद संबंधी सिद्धांत के बारे में अपन ने अध्ययन किया था कि राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख है, बहुमत दल द्वारा मंत्रिपरिषद की रचना और सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत, इनके बारे में अध्ययन अपन कर चुके हैं। आज इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में संबंध के बारे में चर्चा करेंगे। तो संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका व्यवस्थापिका के बीच अंतरंग संबंध होना स्वाभाविक है। <clears throat> मंत्रिमंडल के सदस्य व्यवस्थापिका के बहुमत दल के सदस्य होते हैं और सामान्यतः वे ही महत्वपूर्ण विधेयक प्रस्तुत करते हैं।
उनके दल का बहुमत होने के कारण विधेयक पारित कराने में भी सफल होते हैं। मंत्रिपरिषद के सदस्यों को संसद का सदस्य होना आवश्यक है। छः महीने में ही किसी सदन का सदस्य न होने पर उसे त्याग पत्र देना पड़ता है, जैसा कि मैंने आपको पूर्व में बताया था। जैसे मैं आपको उदाहरण दूँ आपको यहाँ कि पूर्व प्रधानमंत्री श्री नरसिंह राव और श्री एच डी देवगौड़ा प्रधानमंत्री नियुक्त हो, हो जब हुए थे तो संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे, लेकिन बाद में श्री नरसिंह राव ने उन्नीस सौ इक्यानवे में आंध्र प्रदेश के नादियाल चुनाव क्षेत्र से रिकॉर्ड मतों से लोकसभा के लिए चुनाव जीता और श्रीमान एच डी देवगौड़ा ने राज्यसभा में मनोनयन के माध्यम से संसद में प्रवेश किया। तो कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में संबंध बनाए रखना आवश्यक हुआ। राज्यसभा का प्रतिनिधित्व संविधान के इस बिंदु पर मौन है कि मंत्रिपरिषद में संसद के दोनों सदनों का प्रतिनिधित्व किस अनुपात में होगा, पर व्यवहार में ये देखा गया कि मंत्रिपरिषद में राज्यसभा को भी प्रतिनिधित्व दिया जाता रहा है। प्रतिनिधित्व का अनुपात एक प्रकार से प्रधानमंत्री का स्वविवेक तथा राजनीतिक आवश्यकता पर निर्भर करता है। इससे दल बदल को प्रोत्साहन मिलने व अवसरवादी राजनीति के बढ़ने की संभावना बढ़ती है। प्रधानमंत्री का नेतृत्व, leadership of the prime ministers, तो इसमें हम बता सकते हैं कि भारतीय संविधान मंत्री परिषद के दल के नेता के रूप में प्रधानमंत्री की स्थिति को स्वीकार करता है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति के लिए प्रधानमंत्री की सलाह आवश्यक होती है। प्रधानमंत्री सदस्यों को विभागों का बंटवारा करता है तथा किसी मंत्री को आवश्यकता पड़ने पर त्यागपत्र देने के लिए बाध्य भी कर सकता है। ऐसे उदाहरणों की कमी नहीं है जब प्रधानमंत्री से मतभेद के कारण मंत्री ने स्वयं त्याग पत्र दे दिए। जैसे आपको यहाँ बताया जाए कि सरदार पटेल, श्री श्याम प्रसाद मुखर्जी, डॉक्टर अंबेडकर, श्री कृष्ण मेनन, श्री छागला, श्री अशोक मेहता, श्री मोरारजी देसाई, श्री पीवी सिंह, वीपी सिंह इत्यादि ऐसे ही कुछ नाम हैं कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता भी करता है और विभिन्न विभागों को नीति निर्माण में नेतृत्व प्रदान करता है। वस्तुतः मंत्रिमंडलीय नाव की पतवार प्रधानमंत्री के हाथों में ही होती है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। तो एक प्रकार से प्रधानमंत्री का नेतृत्व महत्वपूर्ण होता है।
और दूसरे रूप में मैं आपको आगे बताऊँ कि उप प्रधानमंत्री के पद की व्यवस्था दल में व्यक्ति के महत्व को देखते हुए समय समय पर भारतीय मंत्रिमंडल में उप प्रधानमंत्री पद की व्यवस्था भी की गई है। जैसे सरदार पटेल, श्री मोरारजी देसाई को उप प्रधानमंत्री पद अपने महत्वपूर्ण राजनीतिक आकार के कारण प्राप्त हुआ, पर यह व्यवस्था हर मंत्रिमंडल में व्यवहार में नहीं रहती है। बाद में जनता सरकार के समय उप प्रधानमंत्री पद राजनीतिक संतुलन की दृष्टि से प्रदान किए गए। जैसे वाजपेयी सरकार में आप सभी को पता होगा कि गृह मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी को बनाया गया और वो उप प्रधानमंत्री भी नियुक्त किए गए। वस्तुतः संविधान में इस पद के लिए कोई विशेष प्रावधान तो नहीं किए गए हैं। समय समय पर उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था हो सकती है या PRIME MINISTER कर सकते हैं। गोपनीयता, सीक्रेसी, इस संदर्भ में बताया गया है कि प्रत्येक मंत्री को अपना पद ग्रहण करते समय गोपनीयता की शपथ लेना आवश्यक है। उनसे अपेक्षा की जाती है कि वे मंत्रिमंडलीय गतिविधियों के संबंध में जनता के सामने मौन रहेंगे और मंत्रिमंडलीय बैठकों में यद्यपि वे अपने विरोध के स्वर प्रकट कर सकते हैं, लेकिन एक बार निर्णय हो जाने के पश्चात उन्हें एक सशक्त टीम के रूप में जनता के सामने स्वयं को प्रस्तुत करना पड़ता है या करना चाहिए। कौन सी सूचनाएँ जनता के समक्ष जारी की जानी चाहिए, इसका निर्णय भी मंत्रिमंडल तथा प्रधानमंत्री के द्वारा ही किया जाता है। यह गोपनीयता का सिद्धांत एकता और सामूहिक उत्तरदायित्व की भावना को दृढ़ करने में सहायक होती हैं। तो ये एक प्रकार से मंत्री परिषद संबंधी सिद्धांत कुछ मैंने आपके सामने रखे। अब नेक्स्ट अपना आएगा मंत्रिमंडल के कार्य, यानी कि जो मंत्रिमंडल है उसके क्या फंक्शंस हैं, फंक्शंस ऑफ द कैबिनेट. तो इस संदर्भ में अपन इसकी कल चर्चा करेंगे। जैसे मंत्रिमंडल के निम्न कार्य आपको मैं बताऊँ, हालाँकि विस्तृत रूप में चर्चा अपन कल करेंगे। जैसे नीति का निर्माण, समन्वय कार्य, प्रशासन का संचालन, विदेश संबंधी नीतियाँ, बजट, और ये एक प्रकार से मंत्रिमंडल के कार्य कहे जा सकते हैं, जो इस रूप में विस्तृत रूप से चर्चा अपन कल ऑनलाइन कक्षा में करेंगे। धन्यवाद।